दोस्तों हमने ट्रैक्टर की वीडियो तो काफ़ी बार बनाई है, बहुत सारे व्यूअर्स की डिमांड थी कि आप टायर्स पे वीडियो बनाएं। तो आज की हमारी जो स्पेशल वीडियो है कि किसान को जब टायर लेना होता है उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम आज ऐसे व्यक्ति के पास आए हैं Gurcharn Singh ji लांबा, जो कि लांबा टायर्स यमुनानगर हरियाणा से हैं। वो लगभग इक्यावन साल से टायर्स का काम करते हैं और उनसे जानते हैं कि किसान को जब टायर लेने होते हैं तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं।
जो किसान भाई हमारे चैनल पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके पास जो घंटी होती है उसको भी जरूर दबाएं।
सत श्री अकाल जी वीर जी।
तो तो सर आज हमारा आपके पास पहुंचने का जो मकसद है, यानी कि जब भी एक, जब भी एक किसान एक टायर लेता है उसको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे टायर खरीदना चाहिए और कौन सा टायर बेस्ट है, इसके बारे में आपसे जानेंगे हम।
ये जिस टायर की एनएसडी ज़्यादा होगी वो टायर दुकान अपना जो कस्टमर को खरीदना चाहिए। उससे क्या होता है कि सबसे बड़ी चीज़ जो है कि जितनी एनएसडी ज़्यादा होगी, गुड्डी जितनी गुड्डी ज़्यादा होगी उतनी घिसाई कम होगी।
यानी कि गुड्डी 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 की बात कर रहे हो, ठीक है।
इसकी हाँ जितनी ये जरूरी है।
गुड्डी सबसे ज्यादा जरूरी है।
दूसरा जो है कि एक उसको ये खास ख्याल रखना चाहिए जिम्मेदार को भी और जो किराए का काम करता है उसे भी। ये जो बीच में ये टायर है, ये ये टायर के अंदर पैड बनाया गया है कि इससे इसका ये फायदा है कि इससे टायर पंचर नहीं होता।
ये सर क्या चीज है सर? ये इसका क्या फायदा है? इससे टायर पंक्चर नहीं होता।
हाँ, पंचर नहीं होता।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
इससे उसका टाइम भी बचता है, इससे हवा पास होती है और टायर गर्म भी नहीं होता।
ठीक है। तो
एक टायर पंचर नहीं होता, एक टायर गर्म नहीं होता, दोनों बातें इससे आती हैं।
ठीक है। ये सर कौन सी कंपनी का टायर है ये?
ये सीएट कंपनी का टायर है जी, सीएट आयुष्मान प्लस।
ठीक है
इसका जो है कि एक तो ये टाईवाल है ये जो पैड बना हुआ है ये भी इसका मजबूत है।
जी,
इसकी एनएसडी गुड्डी जो है सबसे ऊंची है और सबसे ज्यादा इसकी 43 mm गुड्डी है और इसकी साइड वाल बहुत ज्यादा मजबूत है।
ठीक है। इसका क्या फायदा होता है इसका मजबूत होने से?
इसका सबसे बड़ी चीज जो है कि ये जो साइड वाल मजबूत होगी, टायर साइड से कभी फटता नहीं।
ठीक है,
अगर जो है कि ये कन्नी जो मजबूत होगी तो कभी टायर कन्नी से खराब नहीं होता, नहीं तो अक्सर टायर जो है कन्नी से खराब हो जाते हैं हालेज के अंदर, लोड के अंदर।
ठीक है, ठीक है,
जिम्मेदार के काम में तो नहीं होते, लेकिन जो लोडिंग का काम करते हैं उसमें कन्नी बहुत ज्यादा टायरों की खराब होती है।
ठीक है। तो सर
लेकिन सीएट में ये काम नहीं है, ceat ayushman प्लस में।
ठीक है। तो सर किसान के साथ धोखा कहाँ पे होता है, किन चीजों का किसान को ध्यान में?
देखिए दो चीजों में, एक तो जो सबसे बड़ी चीज जो है कि ट्रैक्टर के ऊपर जाएगी, जो टायर के ऊपर रेटिंग प्लाई है, ये बारह प्लाई का टायर होता है तो एक इसमें आठ प्लाई भी आता है।
जी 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 जी
आठ प्लाई या दस प्लाई का टायर अगर किसान लेगा तो उसमें कम से कम तीन चार हजार रुपए का रेट डिफरेंस होता है, जो कि दुकानदार नहीं देता। सबसे बड़ी चीज है कि उसकी साइड वाल ज्यादा मजबूत होगी। अगर जो आठ प्लाई का टायर होगा उसकी साइड वाल बहुत कमजोर होती है, वो कभी भी फट सकता है।
ठीक है।
तो किसान भाइयों, आप चौदह नौ अट्ठाईस ऐसे नंबर तो देख लेते हैं, इसके अलावा पलाई का भी पूरा ध्यान रखें और साइड वाल का खास तौर पे ध्यान रखें।
हाँ। हाँ।
और जो ट्रैक्टर का टायर लेता है वो पंचर पैड, इसका होना भी बहुत जरूरी है, इसे भी ध्यान में रखें। तो इसके अलावा सर आप जो वारंटी होती है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, उसको किस हिसाब से देखना चाहिए?
हाँ, सीएट के टायर की जो है कि मैन्युफैक्चरिंग वारंटी पाँच साल है।
जी जी।
अगर कोई भी कंपनी का फॉल्ट आता है, जैसे टायर कहीं से हवा ले जाता है, टायर में क्रैकिंग आ जाती है, कोई भी फॉल्ट आता है कंपनी का, तो साइड वाल से जो है कि उसमें सेपरेशन आता है, साइड से आता है, गुड्डी में आता है, कहीं भी, तो वो पांच साल की वारंटी है।
जी। जी।
और अगर इसमें एक स्पेशल वारंटी है पचास परसेंट तक तीन साल के अंदर, अगर टायर में कहीं पे भी कुछ भी हो जाता है, कट फट लग जाता है, डाउन चल जाता है, कुछ भी हो, कन्नी खराब हो जाती है, तो वो स्पेशल वारंटी में फिफ्टी परसेंट तक तीन साल के अंदर सीएट का हर टायर बदल के दिया जाता है। जितने घिसाई होगी, घिसाई कस्टमर से चार्ज की जाएगी और उसको नया टायर दिया जाएगा।
तो सर बड़े टायर का, और कई किसान देखा है मैंने बारह का टायर होता है उसमें चौदह का डालते हैं, तो उसका भी कोई इफेक्ट पड़ता है?
ऐसा है जी, जो कंपनी रिकमेंड करती है, ट्रैक्टर बनाने वाली कंपनी जो टायर रिकमेंड करती है, टायर कस्टमर को वही लगाना चाहिए। अगर जो है कि छोटा साइज लगा देगा तो उसमें इंजन पे लोड पड़ता है, बड़ा साइज लगा देगा तो उसमें भी जो है कि इंजन पे लोड पड़ेगा। तो इसलिए वही जो है कि टायर ट्रैक्टर के अंदर यूज होना चाहिए जो कंपनी रिकमेंड करती है। जो टायर कंपनी ने रिकमेंड किया है उसी को आप यूज कीजिए, इसी में आपकी भलाई है और टायर आपका।
ठीक है। तो सर आप बहुत सारे टायर बेचते हैं, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है जो किसान के लिए टायर होते हैं स्पेशली बैक वाले, तो आप बता सकते हैं कि कौन सी कंपनी का आपको रिजल्ट ज़्यादा अच्छा मिला है?
ऐसा है जी कि टायर जो है कि मैं सभी कंपनियों के यूज करवाता हूं कस्टमर को। जो सीएट का आयुष्मान प्लस टायर है, इसकी माइलेज ज़्यादा है, इसकी गुड्डी ज़्यादा है।
तो ये थे हमारे साथ लांबा जी, जिन्हें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों उम्मीद है आपको एक अच्छी जानकारी मिली होगी, तो इस वीडियो को दबा के शेयर करें, लाइक करें, क्योंकि किसानों के पास अगर टायर्स के बारे में इंफॉर्मेशन जाएगी तभी उनको अच्छे से टायर्स के बारे में पता चलेगा। और जो जो लोग अब तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, धन्यवाद।